आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में हमें क्या फाइंड आउट करना है, the area enclose by the parabola y square is equal to x plus three y and the Y axis. ठीक है, तो इसको करने के लिए हम पहले इसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं। ठीक है, ग्राफ ड्रॉ करने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा ये पैराबोला है इसको कैसे लिख सकते हैं, y square minus three y is equal to x. या इसमें क्या करते हैं कि जो नाइन बाई फोर है उसको ऐड कर देते हैं और नाइन बाई फोर को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। ठीक है, तो ये क्या निकल के आएगा, y minus three by two का whole square is equal to x plus nine by four. ठीक है, तो ये हमारे पास कौन सा पैराबोला आ गया, राइट हैंड पैराबोला आ गया, जिसके हमारे पास कोऑर्डिनेट्स क्या है, माइनस नाइन बाई फोर और y कोऑर्डिनेट क्या है, थ्री बाई टू। अब हम इसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं। तो ग्राफ ड्रॉ करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो ये पॉइंट है इसको ड्रॉ करेंगे। अगर ये वन, ये टू और ये थ्री है तो nine minus nine by four कहाँ पे आएगा, इन दो टू और थ्री के बीच में कहीं आएगा, है ना। और सिमिलरली अगर Y-axis पे ये वन है, ये टू है, तो थ्री बाई टू कहाँ आएगा, वन और टू के बीच में आएगा। तो पॉइंट कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा। तो पैराबोला कुछ ऐसा ही आएगा ना यहाँ पे, और ये ओरिजिन से पास कर रहा है, यहाँ मतलब जीरो जीरो इस, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो ये क्या होगा, ओरिजिन से निकल के जाएगा। ठीक है, अब हमें एरिया किस चीज़ का फाइंड आउट करना है, हमें एरिया फाइंड आउट करना है कि जो पैराबोला और हमारी Y-axis ने एरिया गे रखा है उस एरिया को हमें फाइंड आउट करना है। तो वो कौन सा एरिया होगा हमारे पास, ये वाला एरिया होगा। ठीक है, तो इस एरिया को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन लिखेंगे। तो इंटीग्रेशन में क्या लिखेंगे, हमारे पास डबल इंटीग्रेशन होगी with dx and dy। ठीक है, सबसे पहले हम x की लिमिट्स लिखते हैं कि x की लिमिट्स क्या होंगी। अगर हम x की लिमिट देखनी चाहे तो x कहाँ से कहाँ जा रहा है, यहाँ से यहाँ तक जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे x की वैल्यू कितनी है, y square minus three y, तो y square minus three y. अब वो जा कहाँ तक रहा है, Y-axis पे, Y-axis पे x की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है, तो यहाँ पे क्या रहेगा हमारे पास, जीरो हो रहेगा। अब हमें y की लिमिट्स देखनी है, y की लिमिट्स क्या है, एक तो ये जीरो, ये वाली जो होगी वो y की लिमिट्स होंगी ना, तो ये जीरो से तो ये स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आके खत्म हो रहा है। तो अब देखते हैं कि ये वाला जो पॉइंट है वो कौन सा पॉइंट है। ठीक है, तो इसको देखने के लिए क्या करेंगे, हमें पता है कि Y-axis पे क्या होता है, जीरो, एक्स की वैल्यू जो होती है वो जीरो होती है, तो इसको क्या पुट कर देंगे, जीरो पुट कर देंगे। तो इससे हमारे पास क्या निकल के आएगा कि जो y है या तो जीरो होगा या फिर थ्री होगा, लेकिन जीरो तो यहाँ पे है, तो ये पॉइंट कौन सा होगा हमारे पास, थ्री ज़ीरो थ्री होगा, है ना। ये पॉइंट हमारे पास ज़ीरो थ्री होगा, तो हमारी जो लिमिट होगी वो कहाँ से कहाँ तक होगी, ज़ीरो से थ्री तक होगी। अब हम इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं, ज़ीरो से थ्री, यहाँ पे क्या होगा x, और ये लिमिट कहाँ से कहाँ है, y square minus three y zero into d y, ठीक है। तो ये क्या निकल के आएगा, ज़ीरो से थ्री, और यहाँ पे लिमिट पुट करेंगे तो हमारे पास क्या निकल के आएगा, y square minus three y d y. अब इसकी इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या होगा, minus of y cube by three plus three y square by two, और ये कहाँ से कहाँ जाएगा, ज़ीरो से थ्री में जाएगा। तो ये कितनी, कितनी इसकी वैल्यू आएगी, minus twenty seven by three plus, और ये क्या हो जाएगा, three into three nine, nine into three twenty seven, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन बाय टू, ठीक है। तो ये क्या होगा हमारे पास, ये minus nine plus twenty seven by two, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या निकल के आया, हमारे पास नाइन बाय टू, ठीक है। तो इसकी वैल्यू हमारे पास जो एरिया है वो किसके बराबर आ गया, नाइन बाय टू के बराबर आ गया। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।